है रोटी और इधर शिमला मिर्च, आलू शिमला मिर्च और इधर है सैलेड। चलिए। हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। Welcome back to deepa bhati vlog। और गाइस, मॉर्निंग का टाइम हुआ है। अभी मुझे बनानी है बेटे के लिए मैगी, क्योंकि उसको सब्ज़ी नहीं खानी थी, क्योंकि आलू और शिमला मिर्च की सब्ज़ी बनी थी। तो उसने कहा कि मम्मा मुझे नहीं खानी है, तो चलिए उसके लिए बना लेती हूँ मैगी, क्योंकि कभी-कभी होता है बच्चे का भी मन नहीं होता है। और आज भी वो नहीं गया था, क्योंकि जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था कि उसके टेस्ट चल रहे हैं, तो जिस दिन टेस्ट होता है वो उसी दिन ही जाता है, बाकी के दिन नहीं जाता है। तो आजकल वो ज़्यादातर घर पर ही है। तो, तो चलिए उसके लिए बना लेती हूँ मैगी। और मैं तो रोटी और जो सब्ज़ी है ना उसी के ही नाश्ता करूँगी, क्योंकि मुझे ना ज़्यादा मैगी वगैरह ऐसी चीज़ें ये पसंद नहीं है। बाकी जो मैगी बची थी उसी को ही मैंने रबड़ बैंड लगा करके और पैक कर देती हूँ। इससे ना लूज़ नहीं रहेगी और फिर कभी-कभी क्या होता है कि जल्दबाजी में ये गिर जाती है। तो इसको रख देती हूँ नीचे कंटेनर में। और एक साइड में बन रही है मैगी, जब तक सब्जी को निकाल करके रख देती हूँ छोटे बर्तन में, क्योंकि अभी मुझे बर्तन धोने हैं, तो बर्तन जब धोऊंगी तो सारे बर्तन एक साथ धुल जाएंगे। तो चलिए मैगी मेरी बन चुकी है, इसको डाल करके दे देती हूँ बेटे को। दोनों ने नाश्ता कर लिया था और अब आ गई हूँ बेटे वाले रूम में, तो कर लेते हैं बाकी के काम। तो जो ये ओढ़ने वाली बेडशीट है, सबसे पहले इनको फोल्ड करूँगी। बेडशीट को फोल्ड करने के बाद जो मेरे बेड पर बेडशीट बिछा रखी है ना, इसको मैं आज ऐसे ही ठीक कर दूँगी। वैसे तो रात को बेटा सोया था, जब सोते हैं ना तो बेडशीट ख़राब हो ही जाती है, तो आज मैं इसको चेंज नहीं करूँगी। बस ऐसे ही इसको मैं हाथ से झाड़ दूँगी, जिससे साफ़ हो जाएगी, गंदी नहीं थी वैसे ये। और जो थोड़ी बहुत आगे पीछे निकली हुई थी उसको मैंने ठीक से कर दिया है। और इसके पिलो कवर वगैरह लगा देती हूँ, क्योंकि पिलो जो होते हैं ना वो सब ये, कुछ पिलो उधर होते हैं, मतलब सब अपने अपने तरीके से पिलो लेते हैं। किसी को पतला चाहिए होता है, किसी को मोटा चाहिए होता है, तो रात के टाइम सारे पिलो इधर से उधर हो जाते हैं। तो वो वाला बेडरूम मैं ठीक करके आ गई हूँ और अब आ गई हूँ अपने वाले बेडरूम में। तो यहाँ पर भी बेडशीट थी, क्योंकि जो रात को ओढ़ते हैं ना वो फिर अभी सुबह ऐसे ही रखी हुई थी, मैंने नहीं किया था। मैंने सोचा पहले नाश्ता वगैरह कर लेते हैं, उसके बाद बाकी का काम करेंगे। तो यहाँ की बेडशीट फ़ोल्ड करके यहाँ की बेडशीट भी मैं जो बिछी हुई है बेड पर, इसको भी मैंने ऐसे ही ठीक करके झाड़ दिया है हाँ कपड़े से। तो ये भी ठीक हो गई है, क्योंकि नेक्स्ट डे ना मुझे दोनों बेडशीट चेंज करनी है।
इस वजह से मैंने आज इसको चेंज नहीं किया था और इसके बाद बारी है डस्टिंग की तो डस्टिंग भी कर देती हूँ और आज मैं थोड़ा ऐसे ही डस्टिंग करूँगी मतलब नीचे नीचे से ही, ज़्यादा नहीं करूँगी जो डेली की होती है वैसे ही डस्टिंग करूँगी। और ये सूट इतने दिनों से सोच रही हूँ, निकाल के रखती हूँ कि आज जाऊँगी, कल जाऊँगी डालने के लिए, लेकिन डाल ही नहीं पा रही हूँ। फिर से मैंने उसको अलमारी में रख दिया। ऐसा ही हो रहा है काफ़ी दिनों से। तो उसके बाद अब बारी है इस ग्रिल की, ये जो रूम की बेडरूम जो है ना हमारा वाला, वहाँ की विंडो है तो इसमें ना बहुत ज़्यादा धूल आती है। एक तो कलर इसका ऐसा है तो बहुत जल्दी ना नज़र आने लग जाती है। तो उसको साफ़ करने के बाद मैं कर लेती हूँ, जो एक टीवी कैबिनेट है इसको साफ़ कर लेती हूँ। और मुझे ऐसा लगा अचानक मैं देखने लगी कहीं छिपकली तो नहीं आ गई है। क्योंकि ऐसे ही कुछ एक रुआ सा गिरा था, मुझे लगा जो छोटी वाली छिपकली होती है ना, काली वाली, कहीं वो तो नहीं आ गई है। मुझे ना गाइस बहुत ज़्यादा डर लगता है छिपकली से। उसको करने के बाद अब मैं कर लेती हूँ सेंटर टेबल को क्लीन और इस पे ना गाइस इसे तो मैं कितनी बार भी क्लीन कर दूँ, ये गंदा हो ही जाता है। और थोड़ी देर के बाद ही मैं इसके अगर ऊपर जैसे हम प्लेट में खाना रखते हैं ना, किरकिराहट आने लग जाती है तो इसको मैं कितनी बार ही साफ़ कर लेती हूँ। चलिए वो सारा काम मैं ख़त्म करके आ गई थी तो तो जो किचन में फैला हुआ था मैंने वो सारा समेट दिया है। और अब कर लेती हूँ अपने गैस स्टोव को भी साफ़, क्योंकि इसको तो साफ़ करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है और डेली ही करती हूँ इसको। कभी होता है कि दोपहर के टाइम छोड़ देती हूँ, क्योंकि दोपहर के टाइम ना इतना ज़्यादा गंदा नहीं होता है, उस टाइम पे ज़्यादातर रोटी ही बनती है, क्योंकि सब्ज़ी मैं सुबह बना लेती हूँ तो ज़्यादा गंदा नहीं होता है वो। तो इसको मैं डेली सुबह और रात के टाइम में ऐसे ही जो जो हमारा स्क्रब होता है, जिससे मैं बर्तन धोती हूँ, उसी से ही साफ़ कर लेती हूँ और बहुत अच्छे तरीके से क्लीन हो जाता है, जितनी भी चिकनाहट वगैरह होती है सब निकल जाती है। फिर एक ड्राई कपड़े से जो मेरा किचन का कपड़ा होता है उसी से ही साफ़ कर देती हूँ। तो बहुत अच्छे तरीके से ये चमक जाता है। और इसके इसके जो ये स्टैंड थे ना, ये भी मैंने धो दिए थे। ये सुबह मैं एक ही टाइम धोती हूँ इनको। अगर बाई चांस दूध या चाय दो टाइम निकल जाए तो दो टाइम भी धोने पड़ जाते हैं, तो इनको भी मैंने लगा दिया है। और मेरे मसालेदानी ना बहुत ज़्यादा गंदी हो रखी थी, नीचे ना काफ़ी सारे मसाले गिरे हुए थे, तो मैं सोच रही थी जिस दिन मसाले कम होंगे ना इसके अंदर, डिब्बियों में कम होंगे, उसी दिन मैं इसको धो दूँगी। तो अभी थोड़ा सा एक दो में तो मसाले ख़त्म ही हो रखे थे और बाकी में थोड़े थोड़े से थे, तो उन सबको मैंने एक कटोरी मतलब छोटी छोटी कटोरियों में निकाल दिया है, जिससे बाद में जब ये सूख जाएँगे ना तब मैं इसी के अंदर रख दूँगी गाइस। और इनको चलिए साथ के साथ धो भी देती हूँ, क्योंकि शाम तक फिर सूख जाएँगे तो खाना बनाने के टाइम तक इसके अंदर मसाला भर दूँगी। और ये जाली वाले में रखूँगी ना तो पानी अच्छे तरीके से निकल जाएगा। तो चलिए इसको धो लेते हैं फटाफट। और गाइस आजकल ना गर्मियाँ बहुत ज़्यादा बढ़ने लगी हैं, तो हमें अगर अपने घर को फ्रेश रखना है और ऑर्गेनाइज रखना है तो टाइम टाइम पर ये सब काम करते रहना चाहिए। तो मैं चली गई थी अपनी खिड़की के बाहर इसको भी अच्छे तरीके से क्लीन कर देती हूँ, क्योंकि जब मैं बर्तन धोती हूँ ना तो इसके ऊपर काफ़ी सारे छींटे चले जाते हैं और वो फिर ना धब्बे धब्बे बहुत बहुत ज़्यादा गंदे लगते हैं। और या फिर मैं पौधों में बाहर बालकनी में, यहाँ से मेरी बालकनी दिखती है, तो जब मैं बाहर पौधों में पानी देती हूँ तब भी उसके ऊपर छींटे चले जाते हैं। और साथ के साथ मैंने अपनी ग्रिल को भी साफ़ कर दिया था, उस पर भी बहुत ज़्यादा डस्ट आती है। इस टाइम पे ना बहुत ज़्यादा हवा चली हुई है, तो हवा के साथ ना काफ़ी सारी धूल उड़ती रहती है, जो आ, मतलब जहाँ देखो ना मुझे धूल ही धूल नज़र आ रही है। मेरा तो ऐसा मन करता है कि घर को पैक कर दूँ, लेकिन वो नहीं कर सकते हैं जो मेरे बस में नहीं है। तो जो मेरे बस में है डस्टिंग करना, अपनी क्लीनिंग करना, घर को ऑर्गेनाइज़ करना, वो मैं कर सकती हूँ। जो चीज़ बस में नहीं है उसको सोच करके भी कोई फ़ायदा नहीं होता। तो चलिए अब लगा लेते हैं पोछा। अंदर में लगा करके आ गई थी और अब बारी है बाहर हॉल की। पोछा लगाने के बाद मैं नहा ली हूँ और अब बना लेती हूँ और लंच की तैयारी कर लेती हूँ। तैयारी लंच की सिर्फ मुझे रोटियाँ ही बनानी है, क्योंकि सब्ज़ी बनी ही रखी है। सुबह आलू और शिमला मिर्च की सब्ज़ी बनी थी तो उसी को ही बना लेती हूँ। और आटा भी मेरा मंडा रखा था, तो मुझे ज़्यादा कुछ नहीं करना था, केवल रोटियाँ ही बनानी थी। प्लेन रोटियाँ ही बनाऊँगी और उसके साथ होगा सैलेड। घर में हमारे ज़्यादा चावल नहीं खाते हैं, रोटी ज़्यादा खाई जाती है, तो कभी-कभी चावल बनते हैं। और आज चावल नहीं बनाए थे मैंने क्योंकि सब्ज़ी रखी हुई थी, नहीं तो मैं दाल चावल ही बनाती। ज़्यादा पसंद नहीं करते हैं, डेली डेली चावल नहीं बनते हैं, रोटी जबकि क्योंकि शुरू से वही आदत लगी हुई है तो रोटी ही ज़्यादा बनती हैं।
गाइस आज के लंच में है रोटी और इधर शिमला मिर्च, आलू शिमला मिर्च, ये सुबह बनी थी, और इधर है सैलेड। तो चलिए करते हैं अपना लंच।
चलिए गाइस, हम तो एंजॉय करते हैं अपना लंच, और सभी के लंच का टाइम हो रखा है तो सभी अपना लंच कर रहे होंगे, कोई बना रहा होगा, कोई खा रहा होगा। इसके साथ ही हम अपना इस वीडियो का यहीं एंडिंग करते हैं। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी करें और कमेंट करके ज़रूर बताया करिए गाइस आपको व्लॉग कैसा लगता है और कहाँ से देखते हैं। Take care, bye bye.